Hello friends, welcome to our channel Jharkhand Pariksha. Students, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इंडिया और झारखंड दोनों के SUSTAINABILITY DEVELOPMENT INDEX पर चर्चा करने वाले हैं, जिसे हम लोग हिंदी में satat vikas suchkank कहते हैं। इनके इस जो सूचकांक जो जारी की गई है ये आपका नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है और इसका शुरुआत जो किया गया था आपका 2018 से किया गया है। तो इसके ना सारे एस्पेक्ट को हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं और मैंने लॉट्स ऑफ पिक्चर्स स्नैप किया है PDF से जो आपका नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया, ताकि इसे आपको समझने में आसानी हो इससे और आप लंबे समय तक इसे अपने माइंड में रिटेन कर सके और जहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको इस इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जानना ज़रूरी होगा वो भी मैं आपको साथ में बताते चलूँगा। सिर्फ यहाँ पे हम लोग रैंकिंग नहीं देखने वाले हैं, हम लोग 16 के 16 गोल्स कह लीजिए या आप क्राइटेरिया कह लीजिए या कैटेगरी कह लीजिए, इन सभी पर झारखंड का क्या स्टैंडिंग है, कितना स्कोर है और क्या-क्या सेक्टर्स है जहाँ पर अभी जो है करंट में इनिशिएटिव्स लिया जा रहा है और कहाँ-कहाँ पे इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, इन सभी कॉन्सेप्ट पर हम लोग डिटेल में डिस्कशंस करने वाले हैं। तो आप अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और फिर भी अगर आपका कोई डाउट रह जाता है इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके सारे क्वेरी का सॉल्यूशन दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम लोग समझ रहे हैं ये ना, इसमें हम लोग इंडिया झारखंड दोनों को देखने जा रहे हैं साइमल्टेनियसली। जो आपका जो 16 गोल्स है जिस पर ये रैंकिंग बेस्ड है उस पर जो है इंडिया का क्या स्टैंडिंग है और झारखंड जो है इंडिया से कितना पीछे या आगे है, इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे और स्कोर और रैंकिंग दोनों साथ में लेके चलेंगे। और जो एग्जाम पर्पस से आपको याद करना है, जो प्री में पूछ सकता है, जो मेंस में आपको काम आ सकता है, उन सभी पर भी मैं आपको जैसे जैसे कॉन्सेप्ट आते जाएगा वो मैं बताते जाऊंगा। ठीक है, पहले आप समझिए कि यहाँ पर ये आपको समझना है the third, यहाँ से the third and current edition जो आपका इंडेक्स 3.0 है, marks an improvement over the 1920 edition with, with a wider coverage of targets. तो पहला कब आया था ये आपको पता होना चाहिए। पहला एडिशन जो आया था वो आपका दिसंबर 2018 में आया था, जिसमें आपका था 62 इंडिकेटर्स था फ्रॉम 39 टारगेट्स। और जिस समय आया था ना उस समय कितने एस डी जीज थे, 13। एस डी जी का मतलब होता है Sustainable डेवलपमेंट गोल्स। उस समय कितना था, 13 गोल्स था। और इस बार कितने मानक है, टोटल 16 है। एक्चुअल, एक्चुअली में एक और है 17, लेकिन इस पे जो है स्टेट्स को एनालिसिस नहीं किया गया है। और एक चीज़ जान लें आगे बढ़ने से पहले, टोटल, टोटल जो है आपका 28 स्टेट्स है और 8 यूटीज है। ये पहला कोई ऐसा डेटा आ रहा है जिसमें जो जितना अभी प्रेजेंट में स्टेट्स और यूटीज है ना, उतने को ही इंक्लूड किया गया है। इससे पहले जितना का डेटा देखेंगे आप, या तो उसमें जम्मू कश्मीर लद्दाख को एक में इंक्लूड करा गया, अलग अलग नहीं करा गया है, या इस प्रकार से कुछ एनालिसिस में कुछ ना कुछ कमी है। ये पहला ऐसा रिपोर्ट है जहाँ पर आपका एक कंक्लूसिव वे में कंक्लूड किया गया एविडेंस है यहाँ पर, ठीक है। तो ये समझ गए होंगे कि ये तीसरा है, अठारह में पहला आया था, उस समय आपका तेरह गोल्स थे सस्टेनेबल गोल्स, जिसे अब बढ़ाकर सोलह कर दिया गया है, ठीक है। चलिए अब ये जो आपका इंडेक्स है इसका मेन मेन ऑब्जेक्टिव क्या है उसे आप थोड़ा सा जान लीजिए, सारा बुलेट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तीन आपको पता होना चाहिए। पहला है टू रैंक द स्टेट्स और UTs based on their performance across the sixteen sustainable development goals, जो कि मैंने अभी आपको बताया। फॉर सिक्सटीन गोल्स और स्टेट्स और यूटीज वर रैंक्ड, मतलब जितने के सोलह सोलह में से एक गोल होगा जहाँ पे मैं आपको बता दूंगा, जहाँ पर सिर्फ कोस्टल एरिया से लगे हुए स्टेट्स को इंक्लूड करा गया है। और इसी भी बेसिस पे आपका जो है ना कंपोजिट स्कोर भी कैलकुलेट करा गया है, जिसका एक अपना प्रोसेस होता है। मैं आपको शॉर्टकट में बता दे रहा हूँ। आपने ज्योमेट्रिक मीन, अरिथमेटिक मीन और हार्मोनिक मीन पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में, बस उसी बेसिस को मानते हुए यहाँ पे एक फाइनल कंपोजिट स्कोर कैलकुलेट किया गया है। UTs based on their overall performance across multiple goals. दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, तो promote healthy competition among states और UTs, their journey towards achieving the global goals, to support the states और UTs in identifying priority areas which demand more attention, जो कि आपका लास्ट में यहाँ पर मैंने आपको मेंशन किया गया है कि झारखंड को कहाँ कहाँ इंप्रूव करना है, जो लास्ट आपका पेज होगा यहाँ पर। समरी ऑफ इंडिकेटर्स में वही चीज़ लिखा हुआ है जो अभी इसमें है। टोटल वहाँ पर कितना इंडिकेटर्स था यहाँ पर आप देख लेंगे, जब स्टार्ट किया गया था यहाँ पर टोटल कितने इंडिकेटर्स थे, 62 इंडिकेटर्स, लेकिन अभी जो है आपका टोटल ये 115 इंडिकेटर्स हो गया है, जिसमें 75 are common to the index 2.0, यानी कि 2019-20 में जो आया था। Out of this 57 indicators updated values have been used, ठीक है। इतना जानने की जरूरत नहीं, बस आप इतना जाने कि 115 इंडिकेटर्स का यूज़ किया गया है। स्टार्टिंग में आपका सिक्सटी, सिक्सटी नाइन था। अब यहाँ पर कैटेगराइजेशन थोड़ा सा समझ लीजिए कि किस प्रकार से स्टेट्स को कैटेगराइज किया गया है, स्टेट्स और यूटीज़ को। जो भी मैंने येलो कलर से मार्क करा है उसे आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। The states were classified into the four categories based on their distance from the target. अब क्या क्या है वो थोड़ा सा आप समझेंगे। अगर किसी स्टेट का स्कोर जो है वो आपका हंड्रेड, हंड्रेड है तो उसे आपका अचीवर स्टेट के कैटेगरी में रखा गया है। फिर एनी स्टेट विद 65 और मोर प्रोग्रेस के साथ है तो उसे जो फ्रंट रनर वाले कैटेगरी में रखा गया है। स्टेट्स विथ अबव 50 यानी एक हो गया, एक हो गया आपका 100, एक हो गया 60 एंड अबव, दूसरा हो गया आपका 50 एंड अबव और एक हो गया आपका 50 से कम। तो ये आपका हो गया अचीवर जो 100 में रखा गया है। जो सिक्सटी, सिक्सटी फाइव एंड अबव जो रखा गया है वो हो गया आपका, अ, यहाँ पर फ्रंट रनर्स, और उसके बाद है आपका 50 वाले में परफॉर्मर्स, और ये उससे लेस में अगर आ गया तो ये हो गया एस्पिरेंट। तो चार कैटेगरी में डिवीज़न है। पहला तो हो गया आपका अचीवर, फिर फ्रंट रनर, उसके बाद आ गया परफॉर्मर, उसके बाद आ गया एस्पिरेंट। समझ गए होंगे जो चार क्लासिफिकेशन किस प्रकार से करा गया है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब कुछ कुछ लिमिटेशंस भी है, क्योंकि जब कभी भी डेटा फॉर्मुलेट किया जाता है, रिपोर्ट तैयार की जाती है, तो कुछ कुछ बीच में जो एक तरह से कह लीजिए यहाँ पर लिमिटेशंस होती हैं, तो कुछ जो इंपॉर्टेंट है वो थोड़ा सा जान लीजिए। The indica-, the index does not measure indicators of S D Gs 17, जो मैंने आपको समझाया ना कि टोटल 16 जो है और एक टोटल है 17 एक्चुअली में, लेकिन जो स्टेट्स का कंप्यूटेशन किया गया है वो सिर्फ 16 गोल्स के बेसिस पर ही किया गया है। ये इसका एक ड्रॉबैक है इस इंडेक्स का। क्योंकि क्यों किया गया है, क्योंकि जो अवेलेबल डेटा जो है, जो एडिक्वेट डेटा है वो अवेलेबल नहीं था आपका सेवनटीन्थ गोल के लिए, इस कारण से। उसके बाद है आपका यहाँ पर थोड़ा देखिएगा, for some indicators data for all states और UTs are not available in computing the index null have been assigned to these states or UTs as they have not been included in the computation. While the latest value of the indicators have been used for most of them, they are between 2018 से 21 के बीच का डेटा है। मतलब मैक्सिमम के लिए तो यूज़ नया डेटा किया गया है, लेकिन बहुत सारा जो है वो प्रीवियस डेटा को भी कंप्यूट किया गया है इसमें, तो नया एनालिसिस बहुत सारे इंडिकेटर्स में नहीं मिलने जा रहा है। तो ये सब कुछ कुछ लिमिटेशंस है इस इंडेक्स को फॉर्म करते समय जो हुआ है। अब यहाँ से जो जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। गोल वाइज टॉप स्टेट्स और यूटीज़, ठीक है, 16 गोल है और 16 में कौन कौन टॉप है वो जानिए। यूटीज़ में, स्टेट्स में पहला है आपका पॉवर्टी, ठीक है, यानी गरीबी। इसमें नंबर 1 पे कौन है आपका तमिलनाडु या आपका, अ, दिल्ली हो गया यूटीज़ वाले में, ठीक है। उसके बाद है गुड हेल्थ एंड वेलबींग, इसमें नंबर 1 पे कौन है, गुजरात और दिल्ली। यहाँ पे ना नो पॉवर्टी मतलब गरीबी जहाँ पे सबसे कम है, ठीक है, तो वहाँ पर आपका झारखंड दिल्ली है। हम लोग स्टेट वाइज भी देखेंगे, जहाँ पे हम लोग झारखंड की रैंकिंग देखेंगे वो मैंने अलग से डिटेल में ग्राफ वाइज वहाँ पे बनाया हुआ है। तो दो, अ, गोल्स हम लोगों ने पढ़ लिया, कौन कौन सा, नो पॉवर्टी और आपका हो गया गुड हेल्थ एंड वेलबींग। उसके बाद आपका जीरो हंगर, हंगर यानी कि सबसे भूखमरी कम कहाँ पर है सबसे ज़्यादा, तो वो आपका केरला ऑब्वियसली होगा। और दूसरी यूटीज़ की बात की जाए तो चंडीगढ़। फिर क्वालिटी एजुकेशन, यहाँ पर भी ऑब्वियसली आपका केरला ही आएगा क्योंकि सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट वहीं पर हाई है। सेंसस 2011 याद है ना आपको, सबसे ज़्यादा कहाँ पर लिटरेसी है, केरला में। यूटीज़ की बात की जाए तो चंडीगढ़ में। अब आ जाइए जेंडर इक्वलिटी में, तो सबसे ज़्यादा जेंडर इक्वलिटी की बात की जाए तो वो है आपका छत्तीसगढ़, और उसके बाद अगर यूटीज़ की बात की जाए तो हो जाएगा आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। उसके बाद आइए क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, तो इसमें नंबर 1 पे कौन है, गोवा, और यूटीज़ की बात की जाए तो है लक्षद्वीप। अब आ जाइए, सातवां नंबर जो गोल है आपका अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, इसमें जो है साइमल्टेनियसली बहुत सारे स्टेट्स को रखा गया है, जिसमें आपका आंध्र प्रदेश, गोवा, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरला, महाराष्ट्र, मिजोरम, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, अंडमान एंड निकोबार, निकोबार आइलैंड्स, यहाँ से आपका यूटी शुरू हो रहा है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, चंडीगढ़, दिल्ली, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, ये सारे को इसमें इंक्लूडेड किया गया है। अब आ जाइए आठवां गोल में जो है आपका decent work and economic growth, तो यहाँ पर आपका क्या हिमाचल प्रदेश टॉप में है और यूटीज़ की बात की जाए तो चंडीगढ़।
उसके बाद आपका इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इसमें टॉप पर कौन है? गुजरात, और यूटीज़ की बात की जाए तो दिल्ली। अब है रिड्यूस्ड इनइक्वलिटी, यानी इनइक्वलिटी में सबसे ज़्यादा कमी कहाँ है तो वो है आपका मेघालय। ये थोड़ा सा कंपैरिजन वाले डेटा होता है, उन्नीस बीस के साथ बीस इक्कीस को कंपेयर करा गया, तो इसमें आपका है मेघालय, और यूटीज़ की बात की जाए तो चंडीगढ़। उसके बाद आपका आता है सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़, तो जिसमें आपका नंबर वन पे पंजाब और यूटीज़ की बात की जाए चंडीगढ़। उसके बाद आपका रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन, तो इसमें टॉप पर है त्रिपुरा, और यहाँ पे टाई हो गया आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख में, यूटीज़ की बात की जाए। उसके बाद आप, आता है आपका क्लाइमेट एक्शन, जिसमें आपका टॉप पर है उड़ीसा, और इस पर ना झारखंड का भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है, सॉरी इसमें नहीं, लाइफ ऑन लैंड में रहा है झारखंड का अच्छा प्रदर्शन। तो अगर क्लाइमेट एक्शन की बात की जाए तो टॉप पर आ गया उड़ीसा, और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है वो आपका यूटीज़ में है। फिर लाइफ बिलो वाटर, तो मैंने बोला ना इसमें झारखंड इंक्लूडेड नहीं है गोल नंबर फोर्टीन में, क्योंकि कोस्टल एरियाज़ को टच नहीं करता है झारखंड, लैंड लॉक एक स्टेट है ना एक तरह से, तो इस कारण से इसमें झारखंड इंक्लूडेड नहीं है। और टॉप में बात किया जाए तो उड़ीसा आ जाएगा, आंध्र जो जितने भी हमारे सराउंडिंग से है ना, जो आपके कोस्टल एरिया से शेयर करते हैं बाउंड्री, रिवर से शेयर करते हैं, तो वो हो गया आपका, सॉरी रिवर नहीं, सीज से, ओशन से। तो आपका फिर पंद्रह नंबर वाला गोल हो गया लाइफ ऑन लैंड, इसमें आपका टॉप में है अरुणाचल प्रदेश, और यूटीज़ की बात की जाए तो है झारखंड, और इसमें जो है झारखंड का काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है। अब आगे में हम लोग इसके बारे में डिटेल, डिटेल में पढ़ लेंगे। फिर लास्ट गोल हो गया आपका peace justice and strong institutions, तो इसमें टॉप पर स्टेट की बात की जाए तो उत्तराखंड, और अगर हम लोग यूटीज़ की बात करें तो वह है पुडुचेरी। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ आ गया होगा। बस एक ओवरव्यू रखना है ताकि जब आप मेंस में आंसर फ्रेम कर सके तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रहें, बैक इन द माइंड. थोड़ा सा एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, इस कारण से डिटेल में जा रहा हूँ। अब आइए हम लोग देख लेते हैं कि इंडिया का क्या क्या स्कोर रहा है। तो the sustainable development goal index India जो थ्री पॉइंट ओ के अनुसार जो है आपका स्टेट का रेंज, रेंज जो है आपका बावन से पचहत्तर के बीच में है, तो ये टोटल रेंज दिया गया। और टॉप आपको पता ही है केरला है 75 स्कोर के साथ, और चंडीगढ़ यूटीज़ की बात की जाए तो वो टॉप कर रहा है 79 के साथ। जहाँ कि यहाँ पर आपने देखा होगा ना बहुत सारे में केरला टॉप कर रहा है और यूटीज़ में बहुत जगह पे चंडीगढ़ है। इस, इस, इस लिहाज से भी आप याद कर सकते हैं। अब हम लोग धीरे धीरे ना इस झारखंड की रैंकिंग देखते हैं गोल्स के अनुसार। यहाँ पर देखिए ओवरऑल है यहाँ पर, तो ओवरऑल इंडिया का स्कोर कितना है 66 है, और झारखंड का अगर आप देखना चाहेंगे तो झारखंड यहाँ पे है, सबसे लास्ट में है झारखंड। यहाँ पे मैंने लिख दिया है टोटल स्कोर कित-, रैंक कितना है झारखंड का, टोटल 28 स्टेट्स में से 27 रैंक है। और अगर स्कोर की बात की जाए तो स्कोर है 56। तो आपको ये इतना डेटा इसमें से याद रखना है। अब हम लोग एक एक करके गोल्स के बारे में पढ़ने जा रही हैं। आप मैप में देख सकते हैं यहाँ पर।
मैंने आपको चार कैटेगरी पढ़ाया था ना, तो पहला में अगर जिसका सबसे अच्छा है हंड्रेड वाला जो रैंकिंग उसमें कौन सा था, अचीवर था। उसके बाद दूसरा क्या था आपका साठ एंड अबव में क्या था, फ्रंट रनर। तो जितने भी यहाँ पर है ना आपका, ये सारे जो है वो है आपके फ्रंट रनर। इसके बाद आ जाते हैं अचीवर्स और आपके लास्ट में एस्पिरेंट। तो वो वाला कैटेगरी इसमें नहीं है, वो आ जाएगा आपका, ये जब हम गोल्स पढ़ेंगे ना उसमें आ जाएगा। तो अभी के लिए आप इतना याद रखें, जो ये वाला कैटेगरी है उसमें ये जितने भी येलो कलर से जिसमें इंक्लूडेड आपका झारखंड है, झारखंड है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर गोल्स के अनुसार। पहला क्या था, no poverty, end poverty in all forms everywhere. तो इसमें इंडिया का ओवरऑल कितना है, सिक्सटी है। अब थोड़ा झारखंड का देख ले कौन सा स्थान है, झारखंड आपका सत्ताईसवां स्थान पर, झारखंड का स्कोर कितना है, थर्टी सिक्स। चलिए उसके बाद है आपका दूसरा है zero hunger, end hunger, achieve food security, improve nutrition and promote sustainable agriculture. तो ये तो आपका एक नाम हो गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का, और ये इसका मोटिव यहाँ पर शॉर्ट में एक्सप्लेन करा गया है। तो यहाँ पर क्या इंडिया का ओवरऑल है आपका फोर्टी सेवन, सॉरी यहाँ पर हाँ इंडिया का है फोर्टी सेवन। और अगर झारखंड की बात की जाए तो झारखंड सबसे लास्ट में सबसे ख़राब प्रदर्शन है, अट्ठाईसवां नंबर पर है और स्कोर झारखंड का है उनतीस। इसके बाद आता है तीसरा में है आपका गुड हेल्थ एंड वेलबींग, और इसमें जो है आपका झारखंड का स्कोर कितना है सेवेंटी फोर, और झारखंड इसमें थोड़ा सा बेहतर पायदान पर है। झारखंड का इसमें स्थान है आपका eleventh out of twenty eight states. यहाँ पर आप झारखंड को देख सकते हैं, यहाँ पर है। चलिए उसके बाद आता है आपका चौथा नंबर जो है वो है आपका क्वालिटी एजुकेशन के मामले में। तो उसमें इंडिया का रैंक स्कोर है आपका फिफ्टी सेवन, और जबकि अगर झारखंड की बात की जाए तो झारखंड का स्कोर लाई करता है फोर्टी फाइव, यानी इंडिया से पीछे है। और अगर आप रैंकिंग की बात करें तो अट्ठाईस राज्यों में झारखंड का रैंक है बीसवां। देखिए आपको सब नहीं याद रखना, आप ओवरऑल याद रखें, लेकिन ये सब छपना चाहिए ताकि कुछ भी आप याद रखें तो कोट कर सके। मैं इसलिए इतना डिटेल में जा रहा हूँ सभी के रैंकिंग के साथ। उसके बाद है आपका जेंडर इक्वलिटी। देखिए जब कभी भी मान लीजिए आपको जेंडर इक्वलिटी पे कोई नोट ऐसे लिखने को आ जाता है अगर एसएससी में, तो आप वहाँ पर कोट कर सकते हैं ना, इंडिया का कितना स्कोर, आप इसी रिपोर्ट को बेसिस मानते हुए वहाँ पर कोट कर सकते हैं। इंडिया का स्कोर ओवरऑल कितना है फोर्टी एट है, जबकि इंडिया की अगर बात की जाए, सॉरी झारखंड की बात की जाए तो है कितना फिफ्टी वन, यानी अगर ओवरऑल बात किया जाए तो इंडिया से बेटर प्रदर्शन कर रहा है झारखंड। और रैंकिंग की बात की जाए तो इलेवेंथ है आउट ऑफ ट्वेंटी एट। आप यहाँ पर झारखंड को देख सकते हैं, यहाँ पर झारखंड हो गया आपका, ठीक है। चलिए इस प्रकार से ये सारे पॉइंट, जैसे आप पॉवर्टी हो गया, पॉवर्टी को बहुत जगह पे आप कोट कर सकते हैं, जेंडर इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट हो गया, आप बहुत जगह पे कोट कर सकते हैं, इसलिए मैं इसे थोड़ा सा डिटेल में आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आता है आपका क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन वाला कॉन्सेप्ट। तो इसमें क्या है, आ, इंडिया का टोटल स्कोर है एट्टी थ्री, और यहाँ पर लगता है टाइपो हो गया है, कोई नहीं, यहाँ पर आप झारखंड का ये याद रखेंगे, टोटल जो है झारखंड का रैंक है उन्नीसवां अट्ठाईस में से, और झारखंड का स्कोर है आपका एट्टी थ्री यहाँ पर।
इंडिया का अच्छा ये इंडिया का स्कोर है ना 83 एवरेज, ठीक है, ठीक, कोई टाइपो नहीं हुआ, ये सही है। अब उसके बाद आइए आप अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी में, तो इसमें क्या है आपका इंडिया का स्कोर हो गया 92, झारखंड का स्कोर है 72 और झारखंड काफ़ी ख़राब प्रदर्शन कर रहा है, छब्बीसवें नंबर पर है यहाँ पर देखिए। उसके बाद आ जाइए आप decent work and economic growth में, तो इसमें क्या है, इंडिया का टोटल स्कोर है 61, झारखंड का स्कोर की बात की जाए तो है 54 और रैंकिंग की बात की जाए तो वो है आपका बीसवां, यहाँ पे 26 नहीं है 20 है, यहाँ पर आप झारखंड को देख सकते हैं। उसके बाद आ जाइए आपका इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इनोवेशन इंडेक्स जो प्रिपेयर किया जाएगा ना वो भी इसी को बेसिस मान के आगे प्रिपेयर करा जाएगा। तो इसमें इंडिया का कितना रैंकिंग है, स्कोर कितना है 55, और अगर झारखंड की स्कोर बात की जाए तो है 37 और रैंकिंग की बात की जाए तो 19 है आउट ऑफ 28, तो उन्नीसवां देखिए यहाँ पर है झारखंड। अब आ जाइए आप रिड्यूस्ड इनइक्वलिटीज़ में, जो लेबर वेजेस वाला कॉन्सेप्ट होता है ना, वहाँ पर ये चीज़ आप लागू कर सकते हैं। तो इंडिया के स्कोर है 67 और अगर झारखंड की बात की जाए तो स्कोर है 65 और अगर ओवरऑल बात की जाए तो झारखंड का रैंक है बीसवां अट्ठाईस राज्यों में, यहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए उसके बाद है आपका सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़, तो इसमें जो है आपका झारखंड इंडिया का स्कोर है ओवरऑल 79, झारखंड का स्कोर है 71 और स्टेट्स की बात की जाए रैंकिंग में तो अट्ठारहवें नंबर पे है आपका झारखंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद है आपका रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन, इसमें क्या है इंडिया का स्कोर है ओवरऑल 74 और झारखंड की बात की जाए स्कोर तो 55 और रैंकिंग बात की जाए तो बहुत ख़राब है, छब्बीसवां नंबर यहाँ पर है। उसके बाद आता है आपका क्लाइमेट एक्शन, तो इसमें झारखंड का स्कोर है 25 और ओवरऑल है इंडिया का स्कोर 54, यानी काफ़ी ख़राब प्रदर्शन है। सबसे लास्ट में आ रहा है आपका झारखंड, यहाँ पर देख सकते हैं सत्ताईसवां नंबर पर है। उसके बाद है लाइफ बिलो वाटर, इसमें मैंने आपको बताया झारखंड इंक्लूडेड नहीं है, उड़ीसा टॉप पर है। उसके बाद है आपका लाइफ ऑन लैंड, इसमें झारखंड का काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है। इंडिया का स्कोर है ओवरऑल 66 और झारखंड का स्कोर है 71, यानी इंडिया से अच्छा प्रदर्शन है झारखंड का। और झारखंड को ये रैंकिंग याद रखिएगा क्योंकि इसी में एक है जिसमें 10 के इधर आया है, यानी कम में आया है, तो ये आपका हो गया आठ आउट ऑफ अट्ठाईस। ये इंपॉर्टेंट है रैंकिंग, जो कम है सबसे ज़्यादा, क्योंकि 28 तो बहुत में है ना, 28 में 28 लास्ट तो बहुत में आया है। उसके बाद आपका लास्ट हो गया आपका peace justice and strong institutions वाले कैटेगरी में, तो इंडिया का स्कोर है 74 और इंडिया का झारखंड का अगर स्कोर की बात की जाए तो 70 और रैंकिंग की बात की जाए तो इक्कीस है आपका 28 राज्यों में, यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड यहाँ पर है। ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। ये ओवरऑल स्कोर स्कोर की बात की जाए तो 19 में था आपका तिरपन, इस बार ओवरऑल स्कोर है 56, यहाँ पे कंपोजिट स्कोर हो गया। ठीक है, इंडिया का 66 है और झारखंड का 56 है। चलिए ये जितने भी गोल्स का मैंने आपको वहाँ पर लिख के बताया ना, ये यहाँ पर आपको रैंकिंग स्कोर के साथ दी गई है गोल्स का। अब यहाँ पर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो आप कोट कर सकते हैं, समझिएगा।
सबसे पहले तो आप याद याद रख सकते हैं जो Sustainable development गोल 1 था ना, जिसमें नो पॉवर्टी था, उसमें आप याद रख सकते हैं पॉपुलेशन बिलो पॉवर्टी लाइन अभी कितना, यानी बीपीएल का कितना परसेंटेज है, तो याद रखिए thirty nine point nine six, thirty six point nine six, यानी कि अप्रॉक्स 37% पॉपुलेशन जो है झारखंड का, वो अब भी आपका गरीबी रेखा के नीचे आता है। एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन हो गया। उसके बाद जेंडर इक्वलिटी में आइए तो यहाँ पर काफ़ी सारा डेटा है जो आपको याद रखना है, जैसे crime against women per thousand one lakh female population, तो वो है आपका 47.80, यानी पहले जितना था उसमें से इंक्रीमेंट हुआ है। फिर सेक्स रेशियो एट बर्थ है, ये भी आपको पता रहना चाहिए, 923 है, उन्नीस वाले में कितना था, 916 था। तो ये सारा डेटा इसमें जितना है जेंडर इक्वलिटी में आपको याद रहना चाहिए। उसके बाद है आपका क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन वाला में, तो ये है आपका rural population having improved source of drinking water, ये वाला डेटा आपको पता रहना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है, नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन मतलब समझ रहे हैं हंड्रेड परसेंट है लगभग। तो अब इसमें और इतना कुछ खास है नहीं, या क्लाइमेट एक्शन वाला डेटा है कि डिजास्टर मैनेजमेंट वाला है ना, डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स आपको पढ़ना है डिजास्टर मैनेजमेंट में बेसिक वाले शुरुआत में इनिशिएटिव वाला में, इनिशियल वाले कॉन्सेप्ट में, तो इसमें आपको ये चीज़ मिलेगा वहाँ पर डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस स्कोर। तो एक थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कहाँ से आता है। लाइफ ऑन लैंड वाला तो हम लोगों ने बहुत बार पढ़ चुके हैं, जो फॉरेस्ट सर्वे है ना वही चीज़ है ये बेसिकली, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है क्योंकि ये सब आपको पता ही होगा ना, ट्री कवर, फॉरेस्ट कवर, इस तरह हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। Area under afforestation scheme, degradation कितना हुआ है लैंड का, increase in area and desertification, तो ये सब आपको पता रहना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर मैंने लिख दिया कि क्या-क्या फील्ड में किस प्रकार से इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, जब PDF मिलेगा आप पढ़ लेंगे, ठीक है। थोड़ा डिटेल में गए हैं इसलिए वीडियो लेंदी हो गया। आपको कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, और वीडियो अच्छा लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ जोर से जरूर, जरूर शेयर करें। मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.